काफ़ी इंट्रेस्टिंग वीडियो वो बन पड़ा है अगर आप चाहें तो जाके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक आपको मिछ जाएगा जाके देख सकते हैं तो बागवानी का शो करेखने वाले सभी दोस्तों को मेरी पैर भरी नमस्कार दोसों ब्लूमिंग यार्ड गार्डन स्टोरीज में मैं आप सब का स्वागत करता हूँ इसँला प्लांट की वह भी जाकतहिता हुँ है अब दॉ अगर अगर इसल्ट खरावे पत्ते अभी नहीं हटाएंगा इनको हम मिड फर्वरी में हटाएंगे अगर इस टाइम खराब हुए पत्ते हटाएंगे तो जो ठंड का इफेक्ट है वो ठीक ठाक जो पत्ते उत्ते हैं उन पे चला जाएगा इसलिए जो प्रोनिंग का काम है वो बींटर सीजन पहुता है हमेशा विंटर tej होती है तब कढ़ना सी है तो चलिए इसका जो बनाता है जोट की रस्ती जो कि किलो के हिसाब से मिलती है और 100 रुपे की पांच किलो आ जाती है तो जो रसी हमने ली है उसको हमने 8 इक्वल भागों में बांट लिया है जिनकी जो लेंद्ध है वो बिलकुल एक जैसी है अब सीरे से जितनी आप नीचे लेंद्ध छोड़ना जाते हैं उतनी लेंद्ध छोड़के गांट लगा लेंगे यह आप पर डिपेंड है कि जो नीचे लटके की चोटी वो आप कितनी रखना जाते हैं जितनी आपको अच्छी लगती है उतनी आप रख सकते हैं सारी रस्यों को इकठा करके सिरे पर गांट लगाने के बाद वो पोर्ट ले लेंगे जिस पे आपको प्लांट हेंगर बनाना है जो गांट लगा है अम निफ्स को ऐसे रखेंगे और दो-दो के चार पेर बना देंगे और अब जो है वो इतना इतना सचोड़ के सब पे एक एक गाट बदाएंगे इस तरह से इस गाट के बाद चार गाट लगाई है इस बाद का ध्यान रखा है कि इस गाट से चारो गाट है हमने लगाई है वो इकवल दूरी पे हो इसके बाद अब एक रसी इसमें से लेनी है और एक रसी इसमें से लेनी है और यहां पर गाट लगानी है अब यह प्लांट हैंगर हमारा बन के त्यार हो गए दोस्तों सिरुफ यह जो हमने नोट्स लगाई है इनको टाइट करना है सबसे पहले तो यह जो हमने हिस्सा छोड़ा था वो उसके बाद यह एक मेन गाँठ लगाई थी और उसके बाद एक वल दोरी पे चार गाँठे लगाई थी एक दो तीन और चार उसके बाद एक रसीस में से और एक रसीस में से लेकर यहाँ पर गाट लगाई है इसी तरह यहाँ पर यहाँ पर और यहाँ पर अगर हमें लगता कि लेंथ कम छुटी है तो हम थोड़ा धिला करके लेंथ कम यह ज़्यादा कर सकते हैं झाल झाल